हेलो वैलकМ टुम टु माई चानल स्टडि बेस्ट तर आज आपन बगना रहोत सैन्स ओने ची आक्टिविटी नंबर से वन अने अप्टिविटी नंबर ईट तर और淦ी मी सहाा अक्टिविटी किसाइंस वन चे अप्लोड के लिए तर स्यंसरेंश चीज टेस्ट वन आये ती अप्लॉड के लिए अधर पने तुम्हें बगवित लेना सोफ देते पाहा आ अच्छा लेक्षर मुण दे आपन पाना रोथ एक्टिविटी सेवन हने अक्टिविटी एड फांस साइंस वन तर यहां अंतरे काई questions है जी कि 5 questions है आप लले यहां वंदे solve कराएचे तेचे ट्रांसलीशन के लिए लाहें अनगे ठीकने answer पहुँँँँ यह चे answer सम्होँँँँँ त्यादोगर आज आपन activity no.8 पन पहाता है तैचे पा स्क्रिंशोट पहलांदा ग्या तुमी activity no.8 चे त्यादो आपन पहुँँ पहलांदा activity 7 चे answers पहाया था activity 7 महादे topics नावा है reflection of light अधिके reflection of light जानाय स्टैंडर मेदे बहते लगाता त्यावर related है questions है तो 5 questions है खुब easy questions है पहा question 1 काय दिलेला है पहा write the name of instrument in which क्यों मिरे रिजिजग लाहें रिजग है आप लेल जाब जी इं subscribe headlights of vehicles fluid lights on sports ground solar appliances headlights of vehicles fluid lights on sports ground concu mirror second question how does make the water heater using concu mirror it is called saangai sun rays obtained from will concentrated on focus focus on concave mirror due to these three large scale of heat producers and we are ready to use a water heater by using a concave mirror question 3 which type of mirrors used in the falling instrument we have 4 instruments and we know which type of mirrors used in the first one is periscope periscope is used as plain mirror there is a mirror for shavings and we have to use a mirror for shavings fluid lights on the road there is a convex mirror of motorcycle we have to use a mirror to use a mirror which is a concave mirror this is very simple there is a question 4 question 4 we have to take a question we have to take a question in the 10th object placed in a center of curvature and focus on concave mirror then complete the diagram and find the position, nature and size of image and actually question paper the diagram should be added to the rdits and the mirror should be added to the given and then complete the diagram we have to create this whole diagram you have to make the diagram and you have to explain the explanation some of the reflections how does this diagram आपले पोजिशन आए, नेचर आए, साइज आए, ते मी तुम्हाल सांगतु, ही डायग्राम तुम्हाला काड़ाई छे ही, ठीक है? आधे चे आपन काय एर्थ पहलाना सांगतु, पोजिशन अफ अबजेट का होतो, बिट्वीन सेंटर ओफ करवेचर आनी फोकस, जे आता अ अबजेट जे होना ही, ते चे पोजिशन कुट आसनीर, बेट्वीन सेंटर ओफ करवेचर आनी फोकस म दे आसनीर, ते डायग्राम मते तुम्हाल दीसेता से, ते अनंत बागा, पोजिशन अप इमेज कुट आसनीर, इमेज ची पोजिशन कुट आसनीर, बियान दे सेंटर इमिज का स्युना इन इनुर्टेड तरील आशनर अंठीका इनुर्ट जहलेगी अपले दिसेता है इमिज अनि साइज आप इमिज का बिगर देन ऊपजेट आप जे ओरिजिनल ऊपजेट होचाता चपक्छा है इमोटी आसनर यह ने बहुत च्यार पन लेला जे पूजिशंस के मते चे कारक्रिस्टिक्स प्था आपन डाइग्राम काड़ें जी तैनन्त लाहें प्रीज तैन्न अंतर है अक्टिविटी अमत लास्ट कोशन भूहें आपन काया है थ्री प्लैट मिरर्स, कार्बोर्ड, ग्लास पीसे एक्सेटरा ग्रियेट चामास यह ट्रान्सलीशन मदे दाख होता है यह एक एक्स्प्रिमेंट है आपन एट स्टेंडर मदे बगीत लेला है एट स्टेंडर मदे पन आप लेला रिफ्लेक्शन अप लाइट होता जो आपने एक्स्प्रिमेंट के लासिए बहर पर स्टेंडर ठाएं एट्याइट हयु केले लाई.. तो आपने एक्स्प्रिमेंट अप लाहा है कसा कसा कहला है तेया नंतर, take a white paper of triangular shape and fix it with the tape at one end of the mirror. आता एक एंड लापलाला काया करेचा, तेया ट्रेंग लापलाला काया करेचा, ट्रेंग लापलाला काया करेचा, टेया नंतर, white paper, तेया नंतर, insert 4-5 colored glass pieces in the hollow of mirror. आता, hollow of mirror माद आपलाला, glass pieces चे वेवड़ा, चारपाज color चे pieces ठाकाई चाया, तेया नंतर, काया होता बहा, close the other end also with the paper and make hole in it, आता, दुसर जे end होतो, तेला पन आमला paper न कर रहाएचा, close, आनि तेला एक hole कर रहाएचा, look through the hole, आता, ते hole माद आपला बहाएचा, towards the light, you will see images of glass pieces, these are formed due to reflection of three mirrors, ये कशा मूला होता है, reflection of three mirrors, ये अपने आपने इस्टेंडर मंदे पागितला है, periscope साथ या है, ठीक है, आशा परकार है, आपने अपने एक्टिविटी 7, जे रहाएचा अपने एक्टिविटी नंबर एट, आपने आपने एक्टिविटी नंबर एट, आपन एन इंपोर्टने इले मेंट, ये या होर रेल्एटेला है, तो आपने या मनलन पहवा है पहला कोशन काय है, राइट जैन में, अपने नावे ले जिए, हाड़ अलॉट्रॉप्स अफ कार्बन, हाड अलॉट्रॉप्स अफ् कोनता है डायमंड नाहिव, तैन अलुप्स इन यहां आसा तेछ मनले जो क्यारोवा आफिर्वा प्रप्स से थीका हों तर भाष्ट इसका चारोफोल त्यान आंतर आपने वह कोर्षेन टू कोशेन टू मधे आपलेला देला है फिल इन दे ब्लैंक इन बॉक्स देलेला है त्यान आंतर अमने गेहला मद्य बागी पाह पेलें आता अटमिक नंबर का है कर्बंचा 6, मा तो लिए ला 6 अटमिक नंबर नंता आपन बहुत अटमिक मास्ट, अटमिक मास्ट के तिया है 12 हो आए, मा आपन 12 फिल कराएचा त्याना तो सिम्बॉल जी आए, सिम्बॉल का है capital C त्याना तो valence, valence चादो आपन इलेक्ट्रन कंफिकेशन, कास्ता carbon चाहा अटमिक नंबर है तैमोई, electron कंफिकेशन 2,4 nr अनि valence का nr, last valence आपनल माहिते, carbon ची वैलनसी खोराईब, यह आपनला फिल कराएचा ओती है बॉक्स मादे, ठीके त्याना तो आपन पहो, question 3 का देले लाए, write in two uses of graphite, आतो graphite जी आए, त्या आपली uses सांगा चे, graphite कुटे यूज होते, graphite is used in making electrodes, आतो जी आपन electrodes तायर करतो ते जामादे graphite सास्तो, and making lubricants and lead pencil, आतो lead pencil आपन जी करतो ते, and lubricants मादे आए, त्याना आपन पहो, question 4, made the flow chart of classification of carbon, आतो carbon सापला classification सांगाईचे, आपन आपने ही 9 standard मादे आपन जास ऐलोटरब बादे बोलते हैं, त्या ग्लासिपिकेशन ऐलोटरब या पॉइंट वरूं के लेला है, carbon सा दोन ही चामादे हो जी, crystalline allotropes, आनि non-crystalline allotropes, आतो crystalline allotropes कुण कुण आस ता जासे कि diamond हाई, graphite आए है, आनि non-crystalline allotropes मादे तो चारकॉल, कॉक आनि cool, ये सगरे non-crystalline allotropes, आनि आनि तो भूगाच्छा लास्ट कॉशं, कॉशं 5, identify the allotrop of carbon from the falling atomic structure and write two properties, आता अपने जा कॉशं पेपर जो आएगा, कॉशं अक्टिविटीज जा है, त्या मदे एक डाइग्राम हाई, तुम्हाला डाइग्राम काडाईची गराज आए, त्या म्यों कॉशं पेपर हम काडा, एक structure दिले लाहे, पहले जी structure दिले लाहे, त्या टिर कसले structure आए, त्या एक्स्प्वनेशन मी ली ले ले ले, त्या प्रफटीज ले, आसल हैच, आप लेला ती डाइग्राम electricity कोंते दोन प्राफ़टी आपले लाहे चाहे दोन प्राफ़टी लिए त्यान अन्त जी सेकंड इमेज आए सेकंड जी फिगर आए त्या स्टक्चर का सलाहे अबो श्रक्चर इस स्टक्चर ओफ ग्राफाइड तैस आलोटरफ आफ कारवन ग्राफाइड का है ग्राफाइड आपली समतिया है तो तुम्हाला वीडियो आवडला आसेल तो प्लीज लाइक करा काई क्वेरी आसेल कुंती वीडियो का रहे चाहे त्यासेल तो कमेंट बॉक्स में देट आका तुम्चा फ्रेंड बोर शेर करा आनी चैनल सब्सक्राब कराला विश्रुना का थेंक्यू